नमस्कार दोस्तों, स्टॉक मार्केट स्टडीज़ में फिर से एक बार आपको बहुत बहुत स्वागत है। तो आज यहाँ पे मैं बात करूंगा एक ऑटो इंडस्ट्रीज़ के बारे में। तो देखिए, ऑटो सेक्टर में अलग-अलग कैटेगरीज है, जैसे टू व्हीलर्स अलग हो गया, जैसे टू एंड थ्री व्हीलर्स अलग हो गया, जैसे पैसेंजर व्हीकल्स अलग हो गया, जैसे हेवी व्हीकल्स अलग हो गया। तो अलग-अलग कैटेगरीज है। तो आज जिस कैटेगरीज के बारे में बात करूंगा, जिस ऑटो सेक्टर के बारे में बात करूंगा, वो टोटली पैसेंजर व्हीकल्स के ऊपर मतलब कंपनी काम करते हैं। साथ ही साथ इंडिया के नंबर वन एंड सबसे ज़्यादा गाड़ी बेचने वाला कंपनी है, सबसे ज़्यादा सेल करने वाला कंपनीज है, उसके बारे में डिस्कस करूंगा। तो नाम आपको मतलब पहले ही देखने को मिला, इसका नाम है maruti suzuki. तो maruti suzuki के बारे में आज बात करूंगा क्योंकि कंपनी ने एक बहुत बड़ा अनाउंसमेंट किया और कंपनी के एक बहुत शानदार रैली देखने को मिला पिछले दिनों में। तो इस तरीके से शानदार अचानक रैली होने के पीछे कौन सा वो कारण है, कौन सा वो लॉजिक है, उसी के बारे में डिस्कस करूंगा। तो वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिएगा और अभी तक आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जरूर सब्सक्राइब भी कर लेना, क्योंकि आपको डेली बेसिस जॉब मतलब इस तरह के स्टॉक के बारे में जानना है तो इस चैनल के ऊपर बने रहिए। और हाँ, आप डेली बेसिस इनकम भी करना चाहते हैं तो टेलीग्राम को जाकर ज्वाइन कर सकते हैं, नीचे लिंक दिया गया है, उस लिंक से आप ज्वाइन कर सकते हैं। तो चलो देख लेते हैं आज के स्टॉक के बारे में। तो चलो देख लेते हैं कंपनीज के डिटेल्स के बारे में। सबसे पहले मैं चार्ट पैटर्न के आपको ऊपर जाऊँ, मैं चार्ट पैटर्न आपको दिखा दूँ तो आप देख सकते हैं कंपनी 52 वीक के हाई पिछले दिनों में ही कर चुके थे। कंपनी का जो हाई लेवल था, आप देख सकते हैं कितना शानदार एक रैली देखने को मिला, कितना शानदार। देखिए, जब पिछले दिनों में मार्केट ओपन हुआ तो एक फ्लैट रेंज में था, तो अचानक ऐसे क्या हुआ जिसके बाद स्टॉक में इतना शानदार एक रैली मोमेंटम देखने को मिला है। तो वो जो रैली है, जो रैली यहाँ पे देखने को मिला, उसके पीछे एक ही कारण है, एक ही लॉजिक है, वो है कंपनी का Q2 का रिजल्ट। तो कंपनी ने जो Q2 का रिजल्ट किया वो देखने के लायक है, क्योंकि इतना दिनों के बाद, मतलब इतने दिनों के बाद कंपनी ने बहुत एक अच्छा खासा रिजल्ट सामने लेके आया और इसी एक कारण के बेसिस से लोग लगातार यहाँ पे निवेश करते गए, बड़े इंस्टीट्यूशन भी माल उठाया और साथ ही साथ रिटेल पब्लिक भी माल उठाया। तो अच्छी तरीके से डिलीवरी यहाँ पे देखने को मिला। तो पिछले दिनों के आप डेटा देखेंगे तो यहाँ पे देख सकते हैं सिक्योरिटी वाइज डिलीवरी पोजीशंस। तो 28 अक्टूबर मतलब जिस दिन रैली हुआ था, जिस दिन कंपनी का क्वार्टर टू का रिजल्ट आया था, तो उसका डेटा मैं आपको दिखा रहा हूँ, क्योंकि उस दिन एक रैली हुआ था। तो रैली में क्या सचमुच में डिलीवरी अच्छा खासा उठाया गया। तो टोटल जो डिलीवरी रिपोर्ट है तो यहाँ पे देख सकते हैं ट्रेडेड वैल्यू, ट्रेडेड वैल्यू मतलब उस दिन सिर्फ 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 ट्रेड हुआ था और डिलीवरी का जो परसेंटेज है वो देखा जाए तो 4 लाख क्वांटिटीज से ज़्यादा। तो यहाँ पे पिछले दिनों का जो परसेंटेज है, डिलीवरी का जो परसेंटेज 21.77%, कोई ख़राब भी नहीं है तो कोई अच्छा भी नहीं है। तो एक अच्छा खासा रैली देखने के पीछे जो मेनली लॉजिक था, चलो उसके ऊपर अभी बात कर लेता हूँ। तो मैं उसके ऊपर आ चुका हूँ, उस डेटा के ऊपर आ चुका हूँ। आप देखेंगे तो यहाँ पे जो रिजल्ट दिया गया है वो मिलियन में दिया गया है। तो मिलियन में हो, करोड़ों में हो, लाखों में हो, कुछ भी हो, आप सिर्फ डेटा फिगर आउट करना, तभी आपको कंपनीज के डिटेल्स के बारे में जानकारी मिलेगा। तो फर्स्ट जो कॉलम है वो क्यू टू का रिजल्ट, सेकंड जो कॉलम है वो क्यू वन का रिजल्ट, थर्ड जो कॉलम है वो क्यू टू का रिजल्ट। तो तीनों रिजल्ट अलग-अलग कॉलम में आपको देखने को मिला। तो फर्स्ट जो कॉलम है क्यू टू का जो रिजल्ट है वहाँ पे डिस्कस करूँ तो टोटल कंपनी का इनकम, मतलब जो इनकम हुआ है कंपनी का, तो मतलब जितने सारे माल बेचे उसके जो रेवेन्यूज कंपनी के हाथ में आया, तो सारे इनकम जोड़कर कंपनी को जो इनकम हुआ करीबन करीबन अब थ्री लैक्स फाइव थाउजेंड, पिछली बार था टू लैक्स सिक्सटी फाइव थाउजेंड, पिछले सालों में था टू लैक्स टेन थाउजेंड। इसका मतलब पिछले सालों से कंपनी ने बहुत अच्छी तरीके से कंपनीज का मतलब सबसे ज़्यादा माल बेचा है, सबसे ज़्यादा सेल्स किया है। तो अभी एक्सपेंस के बारे, तो एक्सपेंस किस तरीके से किया, टू लैख सेवेंटी नाइन थाउजेंड, पिछले बार था टू लैक्स फिफ्टी टू थाउजेंड, पिछले साल में था टू लैक्स फोर थाउजेंड। इसका मतलब कंपनी का जो टोटली एक्सपेंस का डेटा है वो भी यहाँ पे अच्छी तरीके से देखने को मिला। अभी कंपनी का जो टैक्सेशन है उसके बारे, तो टोटल टैक्स एक्सपेंस के बारे में बात करूँ तो यहाँ पे फाइव थाउजेंड सिक्स हंड्रेड पिछले बार था थ्री थाउजेंड वन हंड्रेड, पिछले पिछले बार था वन थाउजेंड टू हंड्रेड। तो कंपनी का एक्सपेंस भी, सॉरी मतलब टैक्स इन एक्सपेंस भी अच्छी तरीके से देखने को मिला। अभी कंपनी का profit and loss for the period, देखिए यही जो डेटा है इस डेटा के कारण ही स्टॉक की तरह स्टॉक के स्टॉक की तेजी देखने को मिला था। तो क्यों इस कैसे ऐसे क्या हुआ, चलो मैं आपको दिखा देता हूँ। यहाँ पे कितना लिखा गया है twenty one thousand one hundred twenty five, ये टोटली मिलियन में है, इसको मैं करोड़ में कन्वर्ट कन्वर्ट कर दूँ तो two thousand one hundred twelve crore का, तो two thousand one hundred twelve crore का इस बार का इनकम है। पिछले बार का जो इनकम था वन थाउजेंड थर्टी सिक्स करोड़ का। चलो अच्छी बात है, कंपनी मतलब डबल हो चुके हैं प्रॉफिट। मगर पिछले सालों में देखेंगे तो पिछले सालों का जो डेटा था 486, इसका मतलब कितने कम था और कितने ज़्यादा हुआ, करीबन आप कैलकुलेट करेंगे तो चार गुना यहाँ पे प्रॉफिट जंप हुआ है। चार गुना प्रॉफिट जंप करना कोई ऐसे वैसे बात नहीं। कंपनी को प्रॉफिट जो जंप हुआ, कंपनी के जो प्रॉफिट का जो तेजी देखने को मिला वो बहुत शानदार है। तो मैं जरूर कहूँगा इस कंपनी के ऊपर फोकस जरूर रखिएगा।
देखिए ऑटो इंडस्ट्रीज में जितने सारे लीडर्स कंपनी है उनमें से मारुति का जो बिजनेस का मॉड्यूल्स है, मारुति का जो मैनेजमेंट टीम है वो बहुत स्ट्रांग है। हाँ, कुछ दिनों पहले कुछ दोस्तों ने कमेंट किया था, सर मारुति अभी तक कोई भी इलेक्ट्रिक व्हीकल मार्केट में लॉन्च नहीं किया। आपको मैं एक बार वीडियो बना के दिया था, गुजरात में वो एक बड़ा प्लांट बना चुके हैं, वहाँ पे मैन्युफैक्चरिंग भी स्टार्ट होने वाला है और वहाँ पे भी एक चीज़ मारुति करने वाला है जो है ईवीज का जो कार्स है वो भी बनाएगा, साथ ही साथ ईवीज के लिए जो सबसे इम्पोर्टेंट मतलब कंपोनेंट्स है वो है बैटरीज, वो भी बनाएगा। मतलब दोनों चीज़ एक साथ बनेगा कहाँ पे, गुजरात की एक प्लांट में। तो सोचिए मारुति दोनों चीज़ एक साथ बनाएगा। मारुति ने पहले ही कमिटमेंट कर दिया था कि वो दो हज़ार ट्वेंटी ट्वेंटी थ्री इस सालों से पहले वो कोई भी गाड़ी मैन्युफैक्चरिंग स्टार्ट नहीं करेंगे। वो पहले मार्केट को थोड़ा सा जानना चाहता है, इस नया प्रोडक्ट का डिमांड किस तरीके से है, उसके बाद वो मार्केट के ऊपर उतरने वाले थे। तो ऑब्वियसली एक वो बहुत बड़ा पॉजिटिव साइन मानते हुए मतलब मानता हूँ मैं मारुति इसके ऊपर, क्योंकि इसका जो मैनेजमेंट टीम है वो बहुत स्ट्रांग है, क्योंकि उनका कहना है कि मैं गाड़ी ज़्यादा बेचना चाहूँगा सस्ते दामों में, तो मुझे क्वांटिटी ज़्यादा बेचेंगे तो मुझे फ़ायदा ज़्यादा होगा। तो देखिए लोगों को बिजनेस करने का अलग-अलग तरीका होते हैं। जैसे आप देखेंगे तो बी एम डब्ल्यू, मर्सिडीज़, साथ ही साथ रोल्स रॉयस, साथ ही साथ आप देखेंगे तो फेरारी, तो इस तरीके से कंपनीज का गाड़ी ज़्यादातर बेचते नहीं, कम बेचते हैं, मगर प्राइस बहुत हाई होने के कारण उसका प्रॉफिट मार्जिबल ज़्यादा देखने को मिलता है। मारुति उल्टा काम करते हैं, मारुति क्वांटिटी ज़्यादा बेचते हैं और उसका प्राइस कम होता है, क्योंकि आप कंपैरिजन कर ले और अदर्स कंपनीज के गाड़ियों के ऊपर तो आपको मारुति का मतलब जो गाड़ियाँ हैं उसका प्राइस सस्ते में देखने को मिलेगा। और इंडिया में अगर किसी भी जगह पे 100 गाड़ियाँ आप देखेंगे तो उनमें से 75% गाड़ियाँ आपको मारुति इस कंपनी को देखने को मिलेगा। तो यही एक मारुति का खासियत। तो बहुत सारे लोग क्या करेंगे, इसका जो प्राइस रेंज है, इसका जो प्राइस बैंड है, इसको देखकर ही भाग जाएंगे। उसको मतलब देखिए वो लोग चाहते हैं 1 लाख रुपया में निवेश तो करूं, मगर वो चाहते हैं 1 लाख रुपया में मुझे बहुत सारे क्वांटिटी मिले, इस तरीके से कंपनीज के ऊपर मैं निवेश करना चाहूँगा। देखिए मैं आपको इस एक बार इस कंपनी का चार्ट पैटर्न दिखा देता हूँ। 5 साल में जब कोविड के, चलो मैं यहाँ पे आपको इस चार्ट पैटर्न में दिखा देता हूँ, चलो यहाँ पे आपको और भी क्लियर हो जाएगा। देखिए यहाँ पे मैं 5 सालों की चार्ट पैटर्न आपको दिखा देता हूँ। तो देखिए मैं आपको लॉन्ग टर्म एक बार चार्ट पैटर्न दिखा, देखिए कंपनी का जो रैली है, कंपनी का जो शानदार रैली, कितना शानदार एक रैली है। यहाँ पे देखिए एक बार टॉप डबल टॉप बन चुके हैं। तो जब डबल टॉप कोई भी जगह पे बनते हैं, उस लेवल को अगर ब्रेकआउट करते हैं तो एक बड़ा मोमेंटम देखने को मिलता है, बड़ा मोमेंटम, बिग मोमेंटम। और कंपनी 52 वीक के हाई भी ब्रेकआउट किया है और इसका जो लाइफ टाइम का हाई है मेरे हिसाब से वो भी ब्रेक हो जाएगा, इस तरीके से कुछ सिनेरियो देखने को मिला है। इसका जब लो हुआ था करीबन चार हज़ार के आसपास, और वो भी कोविड के सिचुएशन के बाद, इसका मतलब आप कहेंगे सर दो साल के अंदर अंदर कंपनी आपको कितना आपका फंड डबल कर दिया, क्योंकि चार हज़ार से अभी चल रहा है नौ हज़ार के आसपास। तो सोचिए आप अच्छे कंपनी के ऊपर निवेश करेंगे तो आपको अच्छा बेनिफिट हमेशा मिलता रहेंगे। तो कंपनीज के बारे में मैं जरूर कहूँगा इस तरीके से कंपनीज के ऊपर आप फोकस रखिए। और देखिए इन्वेस्टमेंट करना है कि नहीं करना है ये टोटली आपके हाथ में होगा। मैं कोई भी बाय एंड सेल का रिकमेंडेशन नहीं करता। अब इस कंपनी के ऊपर स्टडी करना, तभी आपको पता चलेगा कंपनी के कितना दम है, उसके बाद कुछ डिसीजन आप खुद ही ले सकते हैं। तो आशा करता हूँ सारे जानकारी आपको मिल चुका है। मेरे वीडियो कैसा लगा जरूर कमेंट करना। इसी तरीके से वीडियो पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब भी करना। मिलते नेक्स्ट नया स्टॉक लेके, तब तक के लिए अच्छे से रहिए, अपने ख्याल रखिए। Bye bye.